Hello friends, welcome back to my channel Cookwithpinky. आज मैं आपके लिए ये कुरकुरे गुलगुले जो हल्के मीठे और बाहर से कुरकुरे और अंदर से सॉफ्ट बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बनाना दिखाऊंगी। तो आइए चलते हैं, हम इसे कैसे बनाएंगे देख लेते हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल सॉफ्ट और जालीदार भी बना है। तो आइए चलते हैं, हम इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जिन्होंने नहीं किया है, साइड में जो Bell icon है उसको दबा के ऑल ऑप्शन को चूज कर लीजिएगा। इससे मेरे आने वाले हर वीडियो का notification आपके तक पहले पहुंच सकेगी। तो ये देखिए, इसके लिए मैं एक बाउल ले ली हूँ। इसमें मैं एक बाउल आटा दी हूँ। ये देखिए, ये मैं आधा सूजी ली हूँ। जितना हम आटा लेंगे उससे आधा ही आप लीजिएगा सूजी, इससे हमारा अच्छा बनेगा गुलगुले। तो इसमें मैं नमक डाल देती हूँ और ये तेल डाल देते हैं। तेल में सात से आठ चम्मच लेके डाली हूँ, तकरीबन वन फोर्थ कप जितना होगा। अब इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। अच्छे से खास्ता होने तक हम इसे मसल मसल कर तेल के साथ इन, इन सबको मिला लेंगे। ये देखिए, मैंने मिला लिया है। अब इसमें मैं गुड़ डाल देती हूँ। गुड़ मैंने डेढ़ चम्मच डाली हूँ, एक चम्मच किया और ये आधा चम्मच। आप गुड़ के बदले चीनी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं गुड़ ही ली हूँ, इससे भी हमारा बहुत ही अच्छा बनता है गुलगुले। और एक चम्मच मैं सौंफ डाली हूँ, ये मेरा स्किप हो गया है, आप डालिएगा। इससे हमारा गुलगुले का स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा, इसलिए आप ज़रूर डालिएगा। अच्छे से मसल मसल के मिलाइएगा। ये देखिए, इस तरह मुट्ठी में आना चाहिए। मुठा करे तो ऐसे ही पकड़ में आना चाहिए। तो इसे इस ऐसे ही हम बना लेंगे। इसमें थोड़ा मैं खाना सोडा डाली हूँ। देखिए, मैंने बहुत ही कम ही डाली हूँ, या बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं, इसे डबल डालिएगा। इस तरह हम इसे अब थोड़ा थोड़ा पानी देके इसे अच्छे से हम गूंथ लेंगे। खाना सोडा डालने से हमारा हमारे गुलगुले फुल्ले फुल्ले बनेंगे, तो इसलिए आप खाना सोडा थोड़ा डाल लीजिएगा, अच्छा फुला फुला बनेगा गुलगुला हमारा। तो ये देखिए, ये भी हमारा बन गया है। अब इसे हम ढक के दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। फिर हम पंद्रह मिनट के बाद उसे देखेंगे।
ये देखिए पंद्रह मिनट हमारा हो गया है, सूजी हमारा अच्छे से फूल गया है। ये देखिए थोड़ा सूखा भी हो गया है। अब इसमें मैं और थोड़ा पानी डाल के इसे थोड़ा गूंथ लूँगी, फिर हम इसे छानेंगे। गुड़ डालने से ये देखिए हमारा कलर भी इस तरह ही आया है, काला काला। बस ये देखिए अब हमारा हो गया है। मैंने इसे अच्छे से गूंथ ली हूँ। अब इसे चलिए छान लेते हैं। इसके लिए मैंने कढ़ाई को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दी थी गैस पर। कढ़ाई में अब तेल गर्म हो गया है। मैं थोड़ा हाथ में पानी दे के अब इसमें हम गोली थोड़ा थोड़ा एक छोटा छोटा इस तरह गोल बना लेंगे, फिर हम इसे तेल में डाल लेंगे। इस तरह ही हमें ऐसे ही गोल बना के उसमें तेल में डालते जाएंगे। और हाँ, सबसे ज़रूरी टिप्स, तेल जब हमारा मीडियम गर्म हो तभी आप गुलगुले को पकाइएगा। इस तरह हमारा गुलगुले अच्छे से बाहर से कुरकुरे और अंदर से हमारा सॉफ्ट बनेंगे। और हाँ, जब गुलगुले को पका लीजिएगा तब आप फ्लेम को कम कर दीजिएगा और उसे लो फ्लेम में ही पकाइएगा, तो हमारे गुलगुले अच्छे से बनेंगे। ये देखिए गुलगुले हमारे अच्छे से बन गए हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे। अब इस तरह हम सारे को ऐसे ही पका लेंगे। ये देखिए ऐसे ही गोल गोल करके हम इसे पका लेंगे। ये देखिए ज़्यादा बबल्स नहीं आना चाहिए, इतना ही कम ही बबल्स हमारा आना चाहिए। मीडियम फ्लेम में होगा तो ऐसे ही होगा, बबल्स थोड़ा कम ही आएगा। ज़्यादा फ्लेम में करेंगे तो बबल्स बहुत ज़्यादा आएगा और हमारा जल भी जाएगा। ये देखिए इस तरह बना लेंगे हम। अब मैं सारे के ऐसे ही बना के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए ये भी हमारा हो गया है, बिल्कुल हलवाई जैसा ही दिख रहा है ना, ऐसा ही बनाइए आप। और कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। अब हम सारे को मैं प्लेट में निकाल ली हूँ। ये देखिए हमारा ये बन गया है बहुत ही क्रिस्पी और सॉफ्ट गुलगुले। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है और बाहर से बिल्कुल कुरकुरे ही है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है, जालीदार बना है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है ये। आप ऐसे ही बनाइए और आपका कैसा बना मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं मेरे ऐसे ही और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।